Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा आप सभी कक्षा दसवीं के विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूं और हमेशा की तरह ये आशा भी करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। प्रिय विद्यार्थियों, मैग्नेट ब्रेन से आपके लिए जो सभी बोर्ड्स की, यस मैं बात करूं UP board, बिहार बोर्ड और एमपी बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड, सभी बोर्ड्स के आपके लिए परीक्षाओं की तैयारी में जुट गए हम। तो बने रहना हमारे साथ, जिससे कि आप बेहतरीन तरीके से अपनी परीक्षाओं में अंक प्राप्त कर सको। साथ ही साथ एक और बात मैं बता दूं कि मैग्नेट ब्रेन्स पर आ गई हैं बुक्स और ई बुक्स। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, ई बुक्स जिनको आप डाउनलोड्स करके बहुत बेहतरीन तरीके से अपनी परीक्षा की तैयारी कर सकोगे और साथ ही साथ आगे आने वाले कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स को भी क्रैक कर पाओगे इनकी सहायता से। तो डिस्क्रिप्शन में देखिए, वहां पर लिंक दी है, उसको क्लिक कीजिए, फॉर्म फिल कीजिए और संपूर्ण जानकारी आपको बुक्स के बारे में मिल जाएगी। अब हम चलते हैं इस वीडियो की तरफ, ठीक है। तो हमने एमसीक्यूज में पार्ट पांच तक कंप्लीट कर लिया है और आज मैं लेकर आई हूं पार्ट छह, भारत माता का मंदिर। यह लिखा है राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त जी ने और करने वाले हैं हम इसके एमसीक्यूज अर्थात वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जो कि आपकी पेपर्स या परीक्षाओं में सबसे पहले अपनी प्रमुख भूमिका रखते हैं या अदा करते हैं। जब कहते हैं ना कि हमारी शुरुआत अच्छी हो जाती है तो संपूर्ण कार्य अपने आप सही सिद्ध हो जाते हैं, क्योंकि हमारा मन और मस्तिष्क पॉजिटिविटी की ओर जाता है। तो इसीलिए मैं करा रही हूं सबसे पहले आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की तैयारी। तो ध्यानपूर्वक मेरे साथ एंड तक बने रहना ताकि आप बेहतरीन तरीके से हर एक प्रश्न के सही विकल्प को चुनो और उसको याद रखो, ठीक है। तो चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न, मैथिली शरण गुप्त किस युग के कवि हैं? हम्म किस युग के कवि हैं? का भारतेंदु युग, खा द्विवेदी युग, गा छायावादी युग या घा प्रयोगवादी युग। तो मैथिली शरण गुप्त जी हैं द्विवेदी युग के कवि। अगला प्रश्न, मैथिली शरण गुप्त का जन्म कब हुआ, कौन से सन में हुआ? का 1886 ईस्वी में, खा उन्नीस सौ अठारह सौ नब्बे ईस्वी में, या फिर गा 1900 में, या फिर घा 1910 में। बात की जा रही है मैथिली शरण गुप्त जी के जन्म की, ठीक है। तो आपका जन्म हुआ था सन 1886 में। कब हुआ था मैथिली शरण गुप्त जी का जन्म? 1886 में। मैथिली शरण गुप्त का जन्म उत्तर प्रदेश के किस जनपद में हुआ था? उत्तर प्रदेश में तो हुआ था, हाँ, आप ही के राज्य में, लेकिन किस जनपद में हुआ था? का मथुरा, खा झांसी, गा प्रयागराज, घ वाराणसी।
तो आपका जन्म हुआ था झांसी जनपद में। अगला प्रश्न, मैथिली शरण गुप्त को किस उपाधि से सम्मानित किया गया था? यदि आपने बहुत ध्यानपूर्वक स्टार्टिंग में सुना है जो मैंने आपको बताया था, देखते हैं अब आपको याद है कि नहीं। मैथिली शरण गुप्त को किस उपाधि से सम्मानित किया गया था? क राष्ट्रकवि, ख जनकवि, ग व्याकरणाचार्य या फिर घ इनमें से कोई नहीं। तो मैथिली शरण गुप्त जी को राष्ट्रकवि, यस राष्ट्रकवि उपाधि से सम्मानित किया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न है, मैथिली शरण गुप्त जी का निधन कब हुआ था? जन्म कब हुआ था याद है आपको? भूले तो नहीं। जन्म हुआ था 1886 में और बात कर रहे हैं हम अब निधन की, तो 1886, ठीक है, ये इनका जन्म है। अब हम देखते हैं निधन, तो क्या किसी को याद है जो आपने पढ़ा होगा? तो निधन इनका हुआ था सन 1964 में। ठीक है, अगला प्रश्न, साकेत महाकाव्य के रचयिता हैं। साकेत महाकाव्य बहुत ही सुंदर कहानी है जिसमें लक्ष्मण उर्मिला की प्रेम कहानी को दिखाया है। राम और सीता को तो हम सब जानते हैं, क्या हमें ये पता है कि श्री राम के भैया लक्ष्मण और उनकी पत्नी उर्मिला की क्या कहानी है? हम्म, किस तरह की कथा है? जब श्री राम और सीता वनवास को जा रहे थे तो भ्राता अनुज लक्ष्मण भी उनके साथ जाने के लिए तैयार हुए। सबने बहुत समझाया परंतु वो नहीं माने और बोले कि भ्राता या मेरे बड़े भैया श्री राम के चरणों में ही मेरा संपूर्ण जीवन समर्पित है। उनकी पत्नी उर्मिला थी जो कि सीता जी की बहन थी छोटी। वो प्रतीक्षा करती रहती हैं कि अब आएंगे, अब आएंगे। उनकी प्रतीक्षा का बहुत ही सुंदर वर्णन मैथिली शरण गुप्त जी ने किया है। तो साकेत है मैथिली शरण गुप्त जी की रचना। अगला, भारत भारती मैथिली शरण गुप्त की किस विधा की रचना है? कौन सी विधा है? का काव्य संग्रह, ख महाकाव्य, ग उपन्यास या फिर घ नाटक। तो मैथिली शरण गुप्त जी की है ये काव्य संग्रह, ठीक है, भारत भारती काव्य संग्रह है जिसमें कई कविताओं का समावेश है, संग्रह है, जिसमें उनकी रची हुई खास जो विशेष, वैसे तो उनकी सभी रचनाएं विशेष हैं, तो उन्हीं कविताओं का संग्रह है भारत भारती।
भारत माता का मंदिर यह है कविता के रचनाकार। <laughs> यस, अब आप कहेंगे मैडम हम ऑप्शन ही क्यों ना क्यों पढ़ें, हम जवाब दे देते हैं। का है अज्ञेय, खा है मैथिली शरण गुप्त, गा है मुक्तिबोध, घा है माखनलाल चतुर्वेदी जी। यस, तो आपने सही सोचा कि भाई जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं, जिस कविता के बारे में हम पढ़ रहे हैं, जिन कवि के बारे में हम पढ़ रहे हैं, तो वही उनके रचयिता हैं। अगला प्रश्न है, भारत माता का मंदिर यह कविता की प्रमुख विशेषताएं बताइए। क्या बताया है राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त जी ने भारत माता का मंदिर है यह कविता में? का सर्वत्र समानता, सर्वत्र मीन सब जगह समानता ही समानता। खा सम्मान एवं स्वागत, इसमें सर्वत्र समानता भी दिखाई गई है और क्या, या फिर सम्मान और स्वागत दिखाया गया है, या फिर गा आदर्श चरित्र पर बल दिया गया है। आइडियल, यस, क्या है मतलब एक आदर्श चरित्र कैसा होना चाहिए, क्या वो भी बताया गया है, या फिर घा उपर्युक्त सभी, ये भी, ये भी, ये भी। क्या लगता है आपको? यस, बिल्कुल सही जवाब है, होगा इसका उत्तर उपर्युक्त सभी। ठीक है, अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, कोटि कोटि कंठों से मिलकर उठे एक जयनाद यहाँ, सबका शिव कल्याण यहाँ है, पावे सभी प्रसाद यहाँ। तो कोटि कोटि कंठों से, कोटि कोटि का मतलब समझते हो ना, करोड़ों करोड़ों कंठों से एक ही स्वर निकलता है। क्या स्वर निकलता है? एक उठे उठे एक जयनाद यहाँ, सबका शिव कल्याण यहाँ है, पावे सभी प्रसाद यहाँ। तो प्रस्तुत पंक्तियां किस कविता से उद्धृत हैं, किस कविता से ली गई हैं? का भारत माता का मंदिर ही है, खा यशोधरा, गा द्वापर, या फिर घा इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है भारत माता का मंदिर ही है, इसी से ये की गई है रचना, पंक्तियां। ठीक है, अगला प्रश्न है, अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में पानी। यह काव्य पंक्तियां किस कवि की हैं? हम्म, जब समाज में महिलाओं की स्थिति एकदम दयनीय थी, पुरुष वर्ग का वर्चस्व था, तो क्या कहते थे कि नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रगत जत, ऐसा एक पंक्ति है हमारे उन राष्ट्र कवि की। तो ये है कि अबला जीवन, नारी को अबला माना गया है। तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में पानी, तुम्हें अपने बच्चों का पालन पोषण करना है, घर की चार दीवारी में कैद रहना है, और साथ ही साथ जो भी दुख, जो भी अत्याचार तुम पर होंगे, तुम्हें बस रोते रोते ही अपना जीवन व्यतीत करना है।
अब बड़ा अजीब सा लगता है ये पंक्तियां सुनकर या पढ़कर या देखकर कि ऐसा मतलब किस तरह की दुर्दशा थी नारी की। तो ये पंक्तियां हैं हमारे मैथिली शरण गुप्त जी द्वारा रचित। अब इन पंक्तियों के माध्यम से उन्होंने स्त्री की दशा के बारे में समझाया है कि हाँ, स्त्रियों की दशा ऐसी ही तो थी। अगला प्रश्न है, यशोधरा की काव्य विधा है। जो यशोधरा है उसकी काव्य विधा कौन सी है? हाँ, का महाकाव्य, खा खंड काव्य, गा चंपू काव्य या फिर घा इनमें से कोई नहीं। तो यशोधरा है चंपू काव्य। ठीक है, अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। किस रचना के कारण गुप्त जी सर्वाधिक चर्चित हुए? किसी ना किसी की लाइफ में आता है ना कि लाइफ का टर्निंग पॉइंट, वो यदि मेरे जीवन में नहीं आया होता, कहते ना कि यदि वो घड़ी मेरे जीवन में, वो शुभ घड़ी यदि नहीं आई होती तो हो सकता है मैं आज ऐसी या इस स्थिति में आपके समक्ष नहीं खड़ी होती। हाँ, मैं अपने ही जीवन के बारे में बता रही हूँ कि देखिए, गांव में पली बढ़ी, ठीक है, पांचवी तक सरकारी स्कूल में बेहतरीन तरीके से जो टाट पट्टियां रहती ना उन पर बैठकर शिक्षा ग्रहण करी। जवाहर नवोदय विद्यालय हमारे जो शिक्षक थे उनको पता था मतलब कि अरे जो भी कोई आता हमारी बच्ची ये है तो ऐसा करती है वैसा, तो उन्होंने कहा कि नहीं हम अपनी इस स्टूडेंट का फॉर्म भरवाएंगे, सिलेक्ट हो जाएगी। तो मैं बिल्कुल सहृदय धन्यवाद कहती हूँ अपने गुरुजनों का, अपने माता पिता का ऑफ कोर्स, और सबका जिन्होंने उस समय इस कार्य के लिए मुझे चुना। अर्थात उन्होंने ये सोचा कि हाँ ये जाएगी और ज़रूर वहाँ पर अपने आप को प्रूफ कर पाएगी। तो एक छोटी सी बच्ची गांव में नौ दस साल की बच्ची जो अब गांव से दूर जाकर शिक्षा ग्रहण करती है, जो कि हॉस्टल में। गांव में अचंभा, चारों तरफ के एरिया में एकदम हो गया कि ये कैसे, कोई कैसे बाहर शिक्षा के लिए भेज सकता है। घर पर पिताजी, भाई साहब जो भी हमारे घर में थे उनसे खूब कहा गया नहीं नहीं मत भेजो, नहीं भेजते हैं लड़कियों को बाहर, पता नहीं क्या ऊंच नीच हो जाए। लेकिन घर का माहौल अच्छा था, मेरे माता पिता को मुझ पर भरोसा था कि हमारी बेटी है कुछ अच्छा ही करेगी, और इस तरह से उन्होंने वहां भेजा। और आज यदि मैं कहूं कि जो भी हूं मैं अपने माता पिता, अपने गुरुजनों के आशीर्वाद से या उनके जो विश्वास था उसको अपना, अपनी ताकत बनाकर यहाँ पर आई हूं, और आज सौभाग्य ये प्राप्त हुआ है कि मैं आप लोगों के समक्ष खड़ी हूं। तो यहाँ पर बात यही है कि कौन सी जो रचना थी जो कि सर्वाधिक चर्चित हुई? का साकेत, खा यशोधरा, गा पंचवटी या घा द्वापर। तो सबसे चर्चित है उनकी साकेत। ठीक है, साकेत नगरी है यही, स्वर्ग से धरा पर आ रही है। उसका अलंकार, अतिशयोक्ति अलंकार का उदाहरण भी इसको साकेत नगरी में हमेशा आपको आता है, तो जब कभी इस तरह से आए तो आप लिख दीजिएगा। साकेत से ही बहुचर्चित हुए।
अगला प्रश्न है, भारत भारती की विषय वस्तु है का राष्ट्र प्रेम, खा राष्ट्रीय भावना, गा नैतिक प्रेरणा या फिर घ उक्त सभी। उपर्युक्त भी लिख सकते हैं, उक्त भी लिख सकते हैं, ठीक है, ऊपर ही होता है उसका मतलब। तो भारत भारती की विषय वस्तु राष्ट्र प्रेम भी है, राष्ट्रीय भावना भी है, नैतिक प्रेरणा भी है, इट मीन्स कि उपर्युक्त सभी, ठीक। तो प्यारे विद्यार्थियों, आपने सुना और समझा, और इसी तरह से सुनना है, समझना है, ताकि आपको हमेशा के लिए ये इस तरह के जो महत्वपूर्ण प्रश्न है ना, वो आपके दिल और दिमाग में हमेशा रहें। क्योंकि ना केवल आप ये मत सोचना कि हम 10वीं परीक्षा में ही इनका काम हो पाएगा या ये हमारे काम की हैं, अपितु मैं ये कहना चाहती हूँ कि आपके आने वाली भविष्य में जो भी आप प्रतियोगी परीक्षाएं देंगे ना, इस तरह के प्रश्न जब भी हिंदी साहित्य से प्रश्न आते हैं तो इसी तरह के प्रश्न आते हैं, तो इनको हमेशा याद रखिएगा। बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ आपको। मिलते हैं Next Video में। Bye, thank you so much.